कुछ लोगों को बाते बनाने का बवाल करने का सिर्फ और सिर्फ एक बहाना चाहिए और जब कभी वो बहाना मिल जाता है तो भाई इतना बवाल होता है कि सोशल मीडिया भी हिल सा जाता है लेकिन ऐसे लोगों को कई बार जवाब देना भी जरूरी होता है ऐसा ही कुछ इस और भी हुआ है क्या है बात पूरी बद आएंगे हम आपको अपने इस वीडियो में तो आप वीडियो को एंडि तक जरूर देखें लेकिन उससे पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करिए और अगर आप चाहें तो मुझे इंस्ट्रक्राइ नहीं आए उनके कुछ पिक्स आजाए ना तो भी बवाल सा हो जाता है मतलब बाते होनी चाहिए तो सिर्फ और सिर्फ शहनास पर और कोई इन्हें दिखता ही नहीं है भाई पिक्चर्स अगर सामने कुछ ऐसे भी आजाते है ना तो बात हो या ना हो कोई ना कोई बहाना मि पार्टी में और ये कुछ पिक्चर्स सामने आए तो लोगों को बाते बनाने का मोगा मिल गया और यहां पर आयूश शर्मा शेहनास की बांडिंग पर लोगों ने बहुत सारी बाते बनाई बहुत कुछ उंगलियां उठाई यहां तक कह दिया कि शेहनास ऐसे करने की और यहां पी सेम एक्सप्रेशन है आयूश का और आयूश शर्मा का शहनास यहां शहवास के साथ ही एकसा expression नहीं है उनका जिनके साथ भी पिक्चर्स आएना सबके साथ उनकी आखें और इसी तरह रा रही है और उनका फेस एक्सप्रेशन भी हमेशा ऐसा ही होता है तो भा अगर स्टार्स हों कोई फर्क नहीं पड़ता है शर्मा के एक्सप्रेशन को लेकर भाई लोगों ने इतनी बाते बनाई हैं कि हम आपको क्या बताएं लेकिन अब शहबाज ने इस पिक्चर को शेयर करके कहीं न कहीं उन लोगों को भी मुह तोड़ जवाब दिया है कि भाई हर बात पर बात बनाना जरूरी नहीं होता कुछ चीजों को एकनोर भी कर देना चाहिए लेकिन नहीं भाई लोगों को तो हर बात को लेकर बात बनाना है बैसे लोगों का क्या किया जाए और शहबाज ने इस पिक्चर को शेयर करके कहीं न कहीं उन लोगों के मुह पर भी जो इस तरह से उंगलियां उठाने का काम ही करते हैं, उर शहबाओ के साथ भी आयुष शर्मा का एक अच्छासा बांड नजर आया है, तो सब के साथ आयुष शर्मा का एक अच्छा खासा बांड नजर आ और भाई मस्ती भरा माहूल है आखिर बर्दे पार्टी है तो मस्ती तो होगी क्या हम आम इंसान होकर किसी भी बर्दे पार्टी में जाते हैं तो इंजॉय तो करते हैं यह न फ्रेंड्स के बीच यह सारी चीजे होना एक नॉमल बात है लेकिन शाहिनास के मामले में पता नही लोगों को क्या हो जाता है और लोग इस तरह से भी हेव करने लगते है तो गलती पिक्चर्स की कपड़ों की मस्कुराने की या डांस की नहीं गल्ती लोगों के नजरीय की है अब नजरिया बदलना खुद उन्के हाथ में और किसी के हाथ में वैसे आपका इस बारे में क्या है कहना कमेंट में आका है में जरूर बताएगा वीडियो को लाइक करके जाज़ादे शेर कीजिए और चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिए थैंक्स वाचिंग गाई